तो बच्चों 18 मार्च की फर्स्ट शिफ्ट का फिजिक्स का पेपर का डिस्कशन करते हैं हम लोग। इसके फर्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो ये मिलिकन्स ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट से आया है। अगर इसकी बात करें हम लोग तो इसमें हम लोग बोल सकते हैं इसका मास हो जाएगा हमारे पास में mg, और इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण इस ड्रॉप पर जो फोर्स लगेगा वो QE force ऊपर लग जाएगा। ठीक है, इसका चार्ज Q है। ठीक है, और हम लोगों से यहाँ पर इसमें पूछा है excess number of electrons. Excess number of electrons मतलब इसका चार्ज हो जाएगा भी हमारे पास में n into E। ठीक है, जितने इलेक्ट्रॉन एक्सेस हो गए उतना ज्यादा इसके पास नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो हम लोग बोल रहे हैं कि इसका टोटल चार्ज हो गया n into E। अगर हम लोग इसको बैलेंस करें तो ये हमारे पास में आ जाएगा m g is equal to Q into E, और सबकी वैल्यू पुट करें तो Q हमारे पास में आ जाएगा, M बोल सकते हैं हम लोग डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम हो जाएगा इसका four by three pi r cube into G divided by E, और Q को हम लोग लिख सकते हैं N into E। तो ये भाई हमारे पास में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे rho into four by three pi r cube into G divided by N divided by E into E। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पर डेंसिटी हम लोगों को दी हुई है, रेडियस हम लोगों को दी हुई है, ठीक, और E की वैल्यू हम लोगों को दी हुई है, चार्ज ऑफ वन इलेक्ट्रॉन हमारे पास में पता है। ठीक है, जब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास में करेक्ट आंसर आ जाता है सेकंड वाला 1.73 into ten to the power ten. ठीक, अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है हम लोगों को, ये बिल्कुल थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। ठीक है, अगर थ्योरी हम लोगों को इसकी पता है, ये वैल्यूज हम लोगों को पता है, तो हम लोग इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। ठीक है, तो अगर हम लोग यहाँ पर देखें 10 किलोमीटर, 70 किलोमीटर, 180, 270 किलोमीटर हाइट पर अगर हम लोग इनकी बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा इसका। ठीक है, तो बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें तो क्वेश्चन नंबर थ्री जो है हमारे पास में मॉडर्न फिजिक्स से है। ठीक है, इस क्वेश्चन के अंदर हमसे आयनाइजेशन पोटेंशियल की बात की है और जो हमें एच एटम दिया हुआ है, इसने बोला है कि उसके इलेक्ट्रॉन को हटा के हमने एक यहाँ पर म्यून रख दिया है। म्यून का जो मास हम लोगों को दिया हुआ है, म्यून का मास गिवन है हम लोगों को 207 times of mass of electron. ठीक है, तो ये जो है हमारे पास में न्यूक्लियस का जो मास होगा, इसका न्यूक्लियस का मास होगा 1836 times of mass of electron, इतना ना, इतना मास हो जाता है हमारे पास में न्यूक्लियस का। तो देखो ये कहीं ना कहीं कंपेरेबल है, कंपेरेबल है तो यहाँ पर ये जो सारा सिस्टम मूव करेगा वो सेंटर ऑफ मास के अबाउट मूव करेगा। तो इसकी एनर्जी का जो फॉर्मूला है वो एनर्जी का फॉर्मूला हमारे पास में आ जाता है minus thirteen point six N square sorry Z square upon Z square upon N square into mu upon M E electron volt. और ये हमारे पास में यहाँ पर म्यू जो होता है वो रिड्यूस्ड मास हो जाता है, capital M small M upon capital M plus small M. तो यहाँ पर हमारे पास में रिड्यूस्ड मास का कंसेप्ट हम लोगों को लगाकर ये फॉर्मूला लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम लोग capital M mass of nucleus है, ठीक है, ये वैल्यू पुट करते हैं one eight three six M E into M E two zero seven, two zero seven times of M E है, divided by one eight three six plus two zero seven M E. तो ये हमारे पास में आ जाता है one eight six mass of electron. तो रिड्यूस मास हमारे पास में one eight six mass of times mass of electron आ गया। जब हम लोग इसकी वैल्यू यहाँ पर पुट करते हैं तो ये एनर्जी आ जाएगी हमारे पास में one three point six into one eight six electron volt. यहाँ पर हमने Z की वैल्यू वन रखी है हाइड्रोजन के लिए और N की वैल्यू वन रखी है, तो इतनी एनर्जी आ जाएगी। अगर हम लोग इसको मल्टीप्लाई करें तो जो आंसर आता है वो हमारे पास में इन किसी भी एक ऑप्शन से मैच नहीं करता है। जेई ने जो ये क्वेश्चन किया है उस क्वेश्चन में न्यूक्लियस को स्टेशनरी मानकर जो हमारा नॉर्मल फॉर्मूला होता है उसके अंदर मास ऑफ इलेक्ट्रॉन को two zero seven times of mass of electron से रिप्लेस करके, ठीक है, सॉल्व किया है, तो उससे इनका जो करेक्ट आंसर आया था वो सेकंड था, लेकिन वो प्रोसेस गलत है, ठीक है, तो इस वजह से ये बोनस हो गया हमारे पास में, ठीक। चलो अब इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई हमारे पास में, a plane electromagnetic wave of frequency 100 megahertz is travelling in vacuum along the x direction. ठीक है, हम लोगों को मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है, डायरेक्शन ऑफ वेव दिया हुआ है, और हमसे बोला है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बताओ। ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बताओ। तो अब अगर हम लोग यहाँ पर बात करें इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू के लिए अगर मैग्नीट्यूड के लिए बात करें तो मैग्नीट्यूड तो हमारे पास में आ जाता है बी इंटू सी, ठीक है, स्पीड ऑफ लाइट। तो ये हमारे पास में मैग्नीट्यूड ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा two into ten to the power minus eight into C हो जाएगा three into ten to the power eight metre per second. तो हमारे पास में मैग्नीट्यूड तो सिक्स आ गया, सिक्स आ गया मैग्नीट्यूड तो इलेक्ट्रिक फील्ड का, ठीक। लेकिन अब डायरेक्शन क्या होगी, तो डायरेक्शन कैसे पता करते हैं भैया इलेक्ट्रिक फील्ड की, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन के लिए हम लोग बोलते हैं कि भैया E cross B is equal to direction of wave, ये यूज करते हैं। ई क्रॉस बी जो होगा वो डायरेक्शन ऑफ वेव होता है। अब देखो वेव एक्स एक्सिस के अलोंग मूव कर रही है, तो एक्स एक्सिस के अलोंग मूव कर रही है तो ये तो आई कैप हो गया, क्रॉस ये हमारे पास में दिया हुआ है के कैप है, तो बताओ आ, किसके साथ में क्रॉस प्रोडक्ट करें कि आई कैप आ जाए, तो ये हमारे पास में ई की जो डायरेक्शन होगी जे, जे क्रॉस के आई आ जाएगा हमारे पास में। तो इलेक्ट्रिक फील्ड को हम लोग बोल सकते हैं इसकी जो डायरेक्शन होगी E volt metre, volt per metre J cap direction आ जाएगी। तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वो थर्ड आ जाएगा, ठीक है।
तो क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर हम लोगों से जो क्वेश्चन बोला गया है इसको हम लोग एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन से कर सकते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन के अंदर हम लोग बोलेंगे कि L initial is equal to L final, angular momentum conservation लगाए, ठीक है। तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम इस डिस्क का जो था इसका मास m दिया हुआ है, रेडियस r दी हुई है और बोला हुआ है rotating about its axis with an angular velocity omega. एक डिस्क जो है, देखो क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है, एक डिस्क जो है ये इस एक्सिस के अबाउट एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से घूम रही है, इसका मास m है और रेडियस r है, ठीक है। देखा हुआ क्वेश्चन लग रहा होगा तुम लोगों को। और दो मास हम लोगों ने यहाँ पर रख दिए, दो पॉइंट मास यहाँ पर रख दिए। तो बोला है कि जब दो पॉइंट मास यहाँ पर रख देंगे तो इसकी एंगुलर वेलोसिटी कितनी चेंज होगी। तो इस क्वेश्चन को एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन लगाकर सॉल्व किया जा सकता है। तो बोल सकते हैं हम लोग L initial is equal to L final. जब हम लोगों ने ये दोनों मास यहाँ पर पुट नहीं कर रहे थे उससे पहले डिस्क घूम रही थी ओमेगा से, तो इसका इनिशियल एंगुलर मोमेंटम क्या हो जाएगा, आई इनिशियल ओमेगा इनिशियल, ठीक है। और फाइनल एंगुलर मोमेंटम क्या हो जाएगा भाई हमारे पास में, आई फाइनल ओमेगा फाइनल। तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम लिखे तो इनिशियली तो डिस्क का ही आएगा M R square by two इस एक्सिस के अबाउट, ठीक। और इसकी एंगुलर वेलोसिटी कितनी है हमारे पास में, ओमेगा। फाइनली अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर दोनों पार्टिकल भी आ गए, तो इस सिस्टम का अब हम लोगों को मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखना पड़ेगा। तो M R square by two plus two times of small M R square into omega final. तो हमारे पास में फाइनल एंगुलर वेलोसिटी आ जाएगी इसको सॉल्व करने पर। जो करेक्ट आंसर आएगा वो हमारे पास में थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं हम लोग। यहाँ पर हमें सोलेनॉइड दी हुई है, तीन सोलेनॉइड दी हुई है और हम लोगों से बोला है चार सोलेनॉइड दी हुई है और आई से जो करंट फ्लो कर मैग्नेटिक फील्ड है आई का थ्री टी है। बोला है कि जो सी वाली सोलेनॉइड है उससे कितना magnetic field, find the field at the centre of the solenoid C. तो अगर हम लोग सोलेनॉइड के सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड की बात करें तो ये हमारे पास में आ जाता है म्यू नॉट एन आई। तो हम लोग बोल सकते हैं कि magnetic field is directly proportional to I. Clear है? तो अगर हम लोग ए वाली सोलेनॉइड की बात करें तो ए वाली सोलेनॉइड से I current जा रहा है, तो हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पर ये जो करंट है वो तीनों में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो यहाँ से आई बाई थ्री जाएगा, यहाँ से आई बाई थ्री जाएगा और यहाँ से आई बाई थ्री जाएगा, ठीक है। तो अगर हम लोग ए वाली सोलेनॉइड में मैग्नेटिक फील्ड की बात करें तो magnetic field is equal to mu naught N I आ जाएगा। अगर हम लोग सी वाली सोलेनॉइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड की बात करते हैं तो magnetic field at the centre of C is equal to mu naught N I divided by three आ जाएगा। जब हम लोग इन दोनों को डिवाइड करते हैं तो ये आ जाएगा भाई हमारे पास में B A upon B C is equal to three. तो B A B C is equal to B A by three, मतलब one by three times of solenoid A. तो ये वन टेस्ला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलो देखते हैं हम लोग नेक्स्ट वाला क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो ये जो क्वेश्चन है ये एरर एंड मेजरमेंट्स से लिया गया क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें हम लोगों को टाइम पीरियड दिया हुआ है एक सिंपल पेंडुलम का, ठीक है। और इसके अंदर जब हम लोग टाइम पीरियड मेजरमेंट करते हैं तो length of the pendulum 10 centimetre है और इसके जो एक्यूरेसी है, मतलब इसका जो एरर है वो 1 mm है। तो यहाँ पर हम लोगों को L की वैल्यू दी हुई है 10 सेंटीमीटर और डेल्टा L की वैल्यू दी हुई है 1 mm, ठीक है। और क्या दिया हुआ है, 200 ऑसिलेशन के लिए टाइम जो लेता है 100 सेकंड लेता है और उसका रेजोल्यूशन है 1 सेकंड, ठीक है। The percentage error in the determination of G, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर एरर वाला कंसेप्ट लगाते हैं तो T is equal to two pi under root L by G लिख सकते हैं। तो हम लोगों को G में एरर चाहिए तो G की वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई यहाँ पर, G is equal to four pi square L upon T square हो जाएगा। कैसे हम लोगों ने स्क्वायर करके G को इधर लेके आ गए। अब हम लोग सारा प्रोसेस फॉलो करते हैं, लॉग लेंगे, लॉग लेके डिफरेंशिएट करते हैं तो जो हमारे पास में रिलेशन आ जाता है delta G upon G into hundred is equal to, ये आ जाएगा भाई हमारे पास में delta L upon L plus two times of delta T upon T into hundred, ठीक है, ये आ गया। अब देखो हम लोगों को यहाँ पर डेल्टा एल और एल दिया हुआ है और डेल्टा टी और टी भी दिया हुआ है। टी है 100 सेकंड और डेल्टा टी है 1 सेकंड, 100 सेकंड में 1 सेकंड का एरर है। तो ये आ जाएगा भाई हमारे पास में delta G upon G into hundred is equal to, अब डेल्टा एल कितना है 1 mm है, तो ten to the power minus, या फिर हम लोग टेन टू दी इसको सेंटीमीटर में रखें हम लोग तो सेंटीमीटर में भी रख सकते हैं इसको, ठीक है। तो सेंटीमीटर में कितना आ जाएगा, 1 mm को 0.1 सेंटीमीटर बोल सकते हैं, 0.1 डिवाइडेड बाय 10 प्लस इसके अंदर 1 सेकेंड है टाइम का error divided by 100 second into two है, यहाँ पर वैल्यू पुट की इंटू 100 आ जाएगा। तो जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास में फाइनल आंसर आ जाएगा टू थ्री परसेंट इसका टोटल एरर होगा, ठीक है। तो हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 भी जो क्वेश्चन है वो हमारे पास में वर्क पावर एनर्जी का है। बोला हुआ है कि एक ऑब्जेक्ट है जिसको कांस्टेंट पावर लगाकर खींचा जाता है रेस्ट से, ठीक है, रेस्ट से खींचा जाता है। तो तुमसे बोला है कि डिस्टेंस x जो होगी वो t के प्रोपोर्शनल किस तरीके से होगी, किस पावर क्या होगी, प्रोपोर्शनलिटी अगर t के है तो उसकी पावर क्या होगी, है ना। तो इसी तरीके से ऑप्शन दिए हुए हैं। तो हम लोग बोल सकते हैं, मान लो एक m मास का ऑब्जेक्ट है जिस पर फोर्स F लग रहा है। अब इस पर जो फोर्स F लग रहा है तो इसकी जो पावर होगी, तो किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पर इसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, v, है ना। तो इस इंस्टेंट पर इसकी जो पावर आ जाएगी हमारे पास में वो आ जाएगी F डॉट वी होता है। तो power is equal to F V, ये आ गया। और इस पर कांस्टेंट पावर लग रही है, कांस्टेंट पावर लग रही है तो हम लोग बोल सकते हैं P is equal to M A, F की वैल्यू एम ए पुट कर देते हैं इंटू we. तो एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा भाई हमारे पास में ऑब्जेक्ट का, एक्सेलरेशन आ जाएगा M P upon M into V. अब हम लोगों से पूछा है कि भैया डिस्टेंस बताओ टाइम की फॉर्म में, ठीक है। तो डिस्टेंस के लिए हमें पहले वेलोसिटी निकालनी, वेलोसिटी कैसे निकाले, acceleration as a function of V आ गया। तो एक्सेलरेशन को हम लोग लिख सकते हैं dv by d t is equal to P upon M V. V को इधर लेके चले जाते हैं तो ये आ जाएगा भाई हमारे पास में v dv integration is equal to P by M into D T. Integrate किया इसको, ठीक है, तो ये आ जाएगा v square by two is equal to P M by, तो v square is equal to two P M into T. तो हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पर हमारे पास में v की जो वैल्यू आई है वो आ जाएगी under root two P by M into T, ठीक। अब v को हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, v को लिख सकते हैं हम लोग dx by dt। तो dx जो होगा वो हो जाएगा under root two P by M into T power one by two into D T. तो जब हम लोग इसको इंटीग्रेट करते हैं तो हमारे पास में जो x होगा वो आ जाएगा under root two P by M T power one by two का जो इंटीग्रेशन है one by two plus one divided by one by two plus one, तो x is directly proportional t power three by two आ जाएगा। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो सेकंड आ जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें तो ये एक बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है केटीजी से, ठीक है। बोला हुआ है कि एवरेज वैल्यू ऑफ एनर्जी क्या होगी वन डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए। तो हमें पता है कि जो काइनेटिक एनर्जी है, है ना, काइनेटिक जो एवरेज एनर्जी होती है वो होती है भाई हमारे पास में F by two N K T, ठीक है। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम वन है तो ये हमारे पास में आ जाएगा वन बाई टू के टी, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन के अंदर हम लोगों से बोला गया है कि भैया a radioactive sample disintegrates via two independent decay process having half life, दोनों की हाफ लाइफ हम लोगों को दी हुई है, ठीक है, और पूछा इफेक्टिव हाफ लाइफ क्या होगी। तो अगर कोई भी रेडियो एक्टिव प्रोसेस दो आ, कोई भी रेडियो एक्टिव सैंपल दो इंडिपेंडेंट डीके प्रोसेस से डीके हो रहा है और दोनों की हाफ लाइफ पता है, अच्छा तो हम लोग डीके का रिलेशन क्या लिख सकते हैं, तो हम लोग लिख सकते हैं minus D N by D T is equal to lambda one into N plus lambda two into N. तो दोनों से हो रहा है तो टोटल जो रेट ऑफ डीके होगा इसके इक्वल हो जाएगा। और हम लोग इसको अगर बोलना चाहे तो इसको बोल सकते हैं लैम्डा इफेक्टिव इंटू एन। तो इफेक्टिव इफेक्टिव डीके कांस्टेंट कितना आ गया भाई हमारे पास में, लैम्डा इफेक्टिव जो है हमारे पास में वो आ जाएगा lambda one plus lambda two. अब हम लोग लैम्डा कैसे निकाल सकते हैं, हाफ लाइफ का फॉर्मूला होता है L N two, L N two by lambda, ठीक है। तो लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी L N two divided by T half. तो इसको लिख सकता हूं मैं L N two upon T effective is equal to L N two upon lambda one, sorry L N two, L N two upon T half one plus L N two divided by T half two, ठीक है। तो जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास में फाइनल आंसर आ जाएगा थ्री। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर इलेवन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन थर्मोडायनेमिक्स से आया है और ग्राफ से रिलेटेड है। The work done during an adiabatic process CD is, CD का वर्क हमें बताना है। तो हमें पता है कि एडियाबैटिक प्रोसेस दिया हुआ है, तो एडियाबैटिक प्रोसेस का जो वर्क डन का फॉर्मूला होता है वो होता है भाई हमारे पास में P initial V initial minus P final V final upon gamma minus one, ठीक है। अब देखो इसमें ये भी हमें दिया हुआ है कि इनिशियल वॉल्यूम कितना था, इनिशियल प्रेशर कितना था, फाइनल, ये हमारे पास में इनिशियल स्टेट हो जाएगी, ये फाइनल हो जाएगी। तो इनिशियल प्रेशर हम लोगों को कितना दिया हुआ है हंड्रेड, और इनिशियल वॉल्यूम हम लोगों को कितना दिया है फोर, माइनस फाइनल प्रेशर और फाइनल वॉल्यूम हम लोगों को दिया हुआ है two hundred into three divided by gamma. Gamma की वैल्यू है हमारे पास में वन पॉइंट फोर माइनस वन। तो हमारे पास में जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो फाइव माइनस फाइव हंड्रेड जूल होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, question number twelve, Young's double slit experiment से लिया गया है, ठीक है। पूछा है कि फर्स्ट फ्रिंज और फर्स्ट ब्राइट फ्रिंज और थर्ड वाली जो ब्राइट फ्रिंज है उन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी होगी। तो भाई हम लोगों को पता है कि सेंट्रल मैक्सिमा से फर्स्ट की जो डिस्टेंस होती है वो लैम्डा डी बाई डी होती है और थर्ड की three lambda D by D होती है ब्राइट फ्रिंज की। तो इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस होगी ना वो डिस्टेंस आ जाएगी भाई हमारे पास में two times of lambda D by small D, ठीक है। अब देखो हम लोगों को यहाँ पर वेवलेंथ दी हुई है लाइट की फाइव एट नाइन जीरो एंगस्ट्रॉन्ग, तो ये आ गया भाई हमारे पास में five eight nine zero angstrom है, तो ten to the power minus ten metre में रखना पड़ेगा, ten to the power minus ten. और डी जो है हमारे पास में सेपरेशन पॉइंट फाइव दिया हुआ है, तो ये पॉइंट फाइव मीटर हो गया डिवाइडेड बाय, और इनके बीच का जो गैप है पॉइंट फाइव एम एम है, तो point five into ten to the power minus three. तो जब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास में आंसर आ जाता है one one seven eight into ten to the power minus six metre. जो करेक्ट ऑप्शन होगा सेकंड। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करें तो इसमें बोला, बोला गया है कि, अ, डी ब्रॉगली वेवलेंथ का क्वेश्चन है। तो बोला है कि a particle is travelling four times as fast as electron. तो एक पार्टिकल है, उस पार्टिकल की जो वेलोसिटी है वो four times of velocity of electron दिया गया है और बोला है ratio of de Broglie wavelength of a particle to that of electron is. Particle और इलेक्ट्रॉन की जो डी ब्रॉगली वेवलेंथ है उसका रेशियो है टू इज टू वन। ठीक, और बोला है mass of the particle is, mass of the particle पूछा है तो हम लोगों को पता है कि डी ब्रॉगली वेवलेंथ का फॉर्मूला होता है एच अपॉन एम वी। अगर पार्टिकल के लिए बात करें तो mass of particle into velocity of particle, और इलेक्ट्रॉन के लिए बात करें तो H upon mass of electron into velocity of electron. ये हो गया। जब इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करते हैं तो हमारे पास में ये आ जाएगा lambda of P upon lambda of E is equal to S S cancel हो जाएगा, तो M E upon M P into V E upon V P. ठीक है, तो इनको डिवाइड करते हैं तो M P upon, M, M E upon M P पूछा है, लैम्डा पी और लैम्डा ई का रेशियो दिया हुआ है टू, और वेलोसिटी का भी हम लोगों को रेशियो दिया हुआ है, तो M E upon M P into velocity V E upon V P हम लोगों को वन बाई फोर दिया हुआ है, तो इसका जो आंसर आ जाएगा M P is equal to M E divided by eight आ जाएगा। तो one by eight times of mass of electron, fourth option इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। अच्छा, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है रेक्टिलिनियर मोशन से लिया गया है और ये ग्राफ के बारे में हमसे पूछा है। बोला है कि एक पार्टिकल है कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है, तो बताओ कौन सा कॉम्बिनेशन यहाँ पर करेक्ट होगा। ठीक है, तो अगर हम लोग बात करें कि एक पार्टिकल कांस्टेंट एक्सेलरेशन से चल रहा है, ठीक है, एक्सेलरेशन अगर कांस्टेंट है तो हम लोगों को पता है इक्वेशन ऑफ मोशन लगा सकते हैं, है ना, इक्वेशन ऑफ मोशन लगा सकते हैं। एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो गया तो वेलोसिटी आ जाती है हमारे पास में v is equal to u plus A T, और डिस्प्लेसमेंट जो आता है हमारे पास में u t plus half A T square आ जाता है। ठीक है, तो अगर हम लोग एटी ग्राफ की बात करें तो एटी ग्राफ तो हमारे पास में कांस्टेंट आ जाएगा, वीटी ग्राफ हमारे पास में स्ट्रेट लाइन आ जाएगी और एसटी ग्राफ हमारे पास में अपवर्ड पैराबोला आ जाएगा। तो जो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, करेक्ट कॉम्बिनेशन यहाँ पर हम लोगों को दिखाई दे रहा है, वो सेकंड वाला दिखाई दे रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा टू। ठीक है, तो अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन करंट इलेक्ट्रिसिटी से लिया गया है। बोला है in the experiment of Ohm's law potential difference हम लोगों को दिया हुआ है फाइव वोल्ट, एक कंडक्टर है जिसकी लेंथ हम लोगों को दी हुई है, तो एक कंडक्टर है इस कंडक्टर की लेंथ भी हम लोगों को दी हुई है और इस कंडक्टर की रेडियस भी हम लोगों को दी हुई है। इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है वो भी हम लोगों को दिया हुआ है। अब हमसे क्या पूछा है, maximum percentage error in the resistivity of the conductor. अच्छा, रिलेशन क्या होता है, ओम्स लॉ लगाएं, V is equal to I R, और R की वैल्यू क्या रख सकते हैं, rho L upon cross sectional area, cross sectional area pi R square हो जाता है, ठीक है, ये आ गया। अब हम लोगों को परसेंटेज एरर वाला, फिर से परसेंटेज एरर वाला क्वेश्चन है, तो हम हम लोग क्या करेंगे, दोनों तरफ लॉग लेंगे, पता है सब लोगों को, और डिफरेंशिएट करेंगे। तो हमारे पास में percentage error in resistivity rho by rho into hundred जो है ये आ जाएगा, आ, बोल सकते हैं ये भी इधर चला गया, तो delta V by V plus two times of delta R by R plus delta L by L plus delta I divided by I into hundred हो गया। तो ये हमारे पास में फॉर्मूला बन जाएगा। अब देखो इससे रिलेटेड बातें क्या दी हुई है, देखो यहाँ पर हम लोगों को वोल्टेज दिया हुआ है 5.0 वोल्ट, ठीक है, आ, हम लोगों को लेंथ दी हुई है 10 सेंटीमीटर, डायामीटर दी हुई है, डायामीटर यहाँ पर हम लोगों को दिया हुआ है फाइव एम एम, है ना। The measured current in the conductor is 2.00 ampere, the maximum permissible error. तो देखो इसमें सारी वैल्यू दी हुई है, है ना, सारी वैल्यू दी हुई है। डेल्टा वी हम लोगों को कितना दिया हुआ है, error in the voltage is 0.1, क्योंकि यहाँ पर लीस्ट काउंट पता लगेगा, 5.0 वोल्ट दिया हुआ है, 5.0 वोल्ट है तो इसकी एक्यूरेसी कहाँ तक है, यहाँ तक है, तो इसका जो एरर आ जाएगा हमारे पास में, इसमें जो एरर आ जाएगा वो आ जाएगा भाई हमारे पास में 0.1, 0.1 डिवाइडेड बाय 5 वोल्ट प्लस। अब देखो दूसरी बात करते हैं रेडियस। अब यहाँ पर डायामीटर दी हुई है तो डायामीटर के टर्म्स में भी वैल्यू पुट कर सकते हैं हम लोग, कोई दिक्कत नहीं। तो डायामीटर में कितना एरर दिया गया है, डायामीटर में जो एरर दिया गया है वो 5.00 ये वैल्यू है, तो इसमें 0.01 तक इसकी एक्यूरेट वैल्यू दी हुई है, तो ये आ जाएगा भाई हमारे पास में error 0.01 divided by 5.00 plus length की बात करें तो लेंथ जो हम लोगों को यहाँ पर दी हुई है, लेंथ है इसकी 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर मतलब 0.1 सेंटीमीटर इसका एरर है, तो 0.1 डिवाइडेड बाय 10 प्लस इसमें जो करंट दिया हुआ है, करंट 2.00 एम्पियर है, तो 0.01 एम्पियर का इसका एरर है और 2 इंटू हंड्रेड कर देंगे। तो जब हम लोग इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो हमारे पास में percentage error in the resistivity of the conductor जो आता है वो आ जाता है delta rho upon rho into hundred is equal to three point nine percent. तो करेक्ट आंसर आ जाएगा भाई हमारा फर्स्ट वाला। तो हम लोग यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 की बात करते हैं। इसके अंदर हम लोगों से बोला गया है एलसीआर सर्किट जो है रेजोनेंस सर्किट है, रेजोनेंस के अंदर है, if we change the resistance only from a lower to higher value, तो हमसे बोला गया है भाई बैंडविड्थ पे क्या फर्क पड़ेगा। तो बैंडविड्थ का अगर फॉर्मूला देखें हम लोग, ठीक है, तो अगर हम लोग यहाँ पर बैंडविड्थ का फॉर्मूला देखें तो बैंडविड्थ का जो फॉर्मूला है हमारे पास में वो आ जाता है आर बाई एल। अच्छा, क्वालिटी फैक्टर जो है उसका फॉर्मूला अगर हम लोग देखें तो one by R root L by C, और रेजोनेंस कंडीशन में ओमेगा जो हो जाता है भाई हमारे पास में आता है one by root L C. तो देखो रेजिस्टेंस को इंक्रीज कर रहे हैं तो कौन कौन सी वैल्यू चेंज हो सकती है, बैंडविड्थ चेंज हो सकती है, क्वालिटी फैक्टर चेंज हो सकता है, लेकिन ओमेगा चेंज नहीं होगा क्योंकि ये रेजिस्टेंस पे डिपेंड नहीं कर रहा रेजोनेंस कंडीशन में, ठीक है। अब हमसे बोला है bandwidth of resonance circuit will increase, तो देख लेते हैं रेजिस्टेंस को इंक्रीज करेंगे तो बैंडविड्थ इंक्रीज होगी, फ्रीक्वेंसी जो होगी वो अनचेंज रहेगी, और क्वालिटी फैक्टर जो है रेजिस्टेंस को इंक्रीज करने पर क्वालिटी फैक्टर डिक्रीज होगा, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो हमारे पास में फर्स्ट हो जाएगा, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 में हम लोगों से बोला है कि an AC source rated 220 volt and 50 hertz is connected to a resistor, time taken by the current to change from its maximum to the RMS value. देखो क्वेश्चन को हम लोग बहुत थ्योरेटिकली भी कर सकते हैं, एसएचएम का यूज करते हुए भी कर सकते हैं और इक्वेशन बनाकर भी कर सकते हैं, ठीक है। चलो इसको इक्वेशन बनाकर सॉल्व करते हैं। तो अगर करंट का जनरल फॉर्मूला देखें तो I is equal to I naught sine omega t plus phi हो जाएगा। क्लियर है। अब इसको कहां से कहां तक जाना है, इसको देखो जितना टाइम मैक्सिमम से आरएमएस होने में लगता है उतना ही टाइम आरएमएस से मैक्सिमम होने में भी लगेगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर निकाल लेते हैं कि भैया आरएमएस से मैक्सिमम में कितना टाइम लगेगा, ठीक है, आरएमएस से मैक्सिमम में कितना टाइम लगेगा उसकी कैलकुलेशन कर लें। तो देखो जब इसका करंट आरएमएस के इक्वल होगा तो हमें पता है कि I is equal to I naught by root two हो जाएगा। आरएमएस की वैल्यू कितनी होती है, I RMS is equal to I naught by root two हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर निकाल रहे हैं जब इसका current I naught by root two के इक्वल होगा, देखो आई नॉट से आरएमएस से हम लोग मैक्सिमम की तरफ जा रहे हैं, तो आरएमएस से हम लोग टाइम इंटरवल निकालेंगे मैक्सिमम का, तो वहां पर आरएमएस पर वर्क फंक्शन क्या, सॉरी आरएमएस पर इसका फाई कितना होगा, फेज कांस्टेंट कितना होगा, वो हम लोग निकालना चाह रहे हैं। तो t is equal to zero पर फाई की कैलकुलेशन करेंगे तो t is equal to zero हम लोग मान रहे हैं आरएमएस पर, तो t is equal to zero पर करंट कितना होगा, I naught by root two.
तो I naught by root two current है, तब फाई कितना आ जाएगा भाई हमारे पास में, तो हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर sine omega into zero, t is equal to zero पर कैलकुलेशन कर रहे हैं, प्लस फाइव। तो हमारे पास में जो फेज कांस्टेंट है वो आ गया पाई बाई फोर। ये पाई बाई फोर कब आया, जब करंट कितना था आरएमएस के इक्वल। अब हम लोग कहां से कहां तक जाना चाह रहे हैं, हम लोग आरएमएस से I max तक जाना चाह रहे हैं। तो आरएमएस से I max तक होने में कितना टाइम लगेगा उसकी कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो हमारे पास में जो इक्वेशन है वो आ गई I is equal to I naught sine omega t plus initially work initially phase constant कितना है pi by four. Pi by four मतलब अब ये सिस्टम स्टार्ट होगा आरएमएस वैल्यू से, आरएमएस से मैक्सिमम होने में। तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी जब मैक्सिमम होगा आई नॉट. तो हम लोग यहाँ से टाइम निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर ये आ जाएगा भाई हमारे पास में pi by four is equal to omega t, sorry pi by two, one आ जाएगा ना यहाँ, तो साइन वन कब होता है पाई बाई टू पर, प्लस पाई बाई फोर। तो टी कितना आ जाएगा, टी आ गया भाई हमारे पास में pi by four into omega, और ओमेगा हो जाएगा टू पाई बाई टी, तो ये हो जाएगा टी बाई एट। तो आरएमएस से मैक्सिमम होने में और मैक्सिमम से आरएमएस होने में टाइम पीरियड का वन बाई एट टाइम्स लगेगा। अब देखो यहाँ पर हम लोगों को टाइम पीरियड दिया हुआ है, देखो फ्रीक्वेंसी दी हुई है ना, फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है, फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है, तो हम लोगों को पता है t is equal to one by F. तो ये आ जाएगा भाई हमारे पास में वन अपॉन एट इंटू फिफ्टी, ठीक है, 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है तो वन अपॉन एट इंटू फिफ्टी, तो ये हमारे पास में टाइम आ जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन 18 में हम लोगों को क्या दिया हुआ है, बोला है कि your friend is having eye sight problem, eye sight से रिलेटेड क्वेश्चन है, डिफेक्ट ऑफ आई से रिलेटेड है। She is not able to see clearly a distinct uniform window mesh and it appears to her as non uniform and distorted. देखो यहाँ पर दो तरह की डिजीज को कंबाइन किया गया है। एक तो उसको दूर वाली चीज नहीं दिखाई दे रही है, है ना, दूर वाली चीज नहीं दिखाई दे रही है तो इसका मायोपिया होगा, ठीक है, और इसको जो दूर वाली जो चीज है वो डिस्टॉर्टेड दिखाई दे रही है, डिस्टॉर्टेड दिखाई दे रही है, तो इसमें जो डिजीज आ जाएगी हमारे पास में मायोपिया और एस्टिग्मेटिज्म आ जाएगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा सेकंड। तो बच्चों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की। क्वेश्चन नंबर 19 के अंदर हम लोगों से बोला हुआ है कि एक लूप है इरेगुलर शेप का है इस तरीके से, और इसके अंदर करंट फ्लो कर रहा है, मान लेते हैं करंट आई फ्लो कर रहा है, ठीक है। इसको हमने एक मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा, तो हमें पता है कि लूप पर नेट फोर्स जीरो होता है, लेकिन अगर मान लो मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है तो इस पर जो फोर्स लगेगा वो इस तरीके से आउटवर्ड लगेगा, आउटवर्ड फोर्स लगेगा तो आउटवर्ड फोर्स लगेगा तो ये फोर्स इस लूप को खींचना चाहेगा, खींचना चाहेगा तो खींचकर इसका जो शेप है वो किस तरीके कर देगा, ये इस तरीके से इसका शेप जो है सर्कुलर बना देगा। तो ये लूप का जो फाइनली शेप होगा वो सर्कुलर हो जाएगा। अब देखो ये किस डायरेक्शन में अलाइन होगा, तो ये स्टेबल इक्विलिब्रियम में रहना चाहिए, क्योंकि देखो इसका टॉर्क जो है वो आ जाता है हमारे पास में M vector cross B vector. तो टॉर्क जीरो कहां पर होगा, theta is equal to zero degree और 180 डिग्री, लेकिन स्टेबल इक्विलिब्रियम आएगा theta is equal to zero degree पर। Theta is equal to zero degree पर स्टेबल इक्विलिब्रियम आएगा। तो यहाँ पर बोल सकता हूं कि एम वेक्टर और बी वेक्टर एक डायरेक्शन में होंगे, दोनों के बीच में एंगल जीरो हो गया, ठीक है। तो दोनों एक डायरेक्शन में होंगे, मतलब इसका प्लेन जो होगा फाइनली मैग्नेटिक फील्ड की परपेंडिकुलर होगा। तो इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है loop assume circular shape with its plane normal to the field, ये करेक्ट आंसर हमारे पास में हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ट्वेंटी के अंदर हमसे बोला है कि एक सैटेलाइट है सर्कुलर ऑर्बिट में जिसकी रेडियस are है, टी टाइम पीरियड के साथ में रिवॉल्व कर रहा है। अगर रेडियस नाइन आर है सेम प्लेनेट के अराउंड, तो उसका टाइम पीरियड क्या होगा? तो बहुत इजी क्वेश्चन है ग्रेविटेशन का। हम लोगों को पता है कि टाइम पीरियड का square is directly proportional to R cube होता है, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पर दोनों का रेशियो देखें तो T one upon T two is equal to R one upon R two power three by two हो जाएगा। क्लियर है, ये पावर थ्री बाई टू हो गया। तो फर्स्ट का तो जो टाइम पीरियड है हमें टी दिया हुआ है, सेकंड का टाइम पीरियड निकालना है is equal to R upon nine R. Nine R को थ्री स्क्वायर इंटू आर बोल सकता हूँ, है ना, ये थ्री बाई टू हो गया, ठीक है। तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो ये one upon three power three हो गया। तो टी टू की जो वैल्यू है हमारे पास में आ जाएगी ट्वेंटी सेवन टाइम्स ऑफ टी। तो जो दूसरा वाला सैटेलाइट है उसकी टाइम पीरियड हो जाएगा twenty seven times of T. तो इसका option number two correct answer हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब हमारे पास में इंटीजर क्वेश्चंस आ गए हैं, इंटीजर आंसर वाले, जिसमें अब पहले तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस थे, एमसीक्यू थे, अब हमारे पास में इंटीजर आ गए हैं। इंटीजर के अंदर फर्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो ये भी बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन दिया गया है जैसे हमारे पास में वो आरएमएस, करंट आरएमएस वैल्यू से मैक्सिमम कितने टाइम में होगा, बिल्कुल वैसा ही है। इसमें बोला है कि particle perform simple harmonic motion with the time period two second. Two second इस पार्टिकल का टाइम पीरियड है। Time taken by particle to cover a displacement from half to extreme. देखो मीन से ए, मीन पर ए बाई टू से ए तक जाने में कितना टाइम लगता है, ए बाई टू से ए तक जाने में हमारे पास में टाइम लगता है टी बाई सिक्स, और मीन से ए बाई टू तक जाने में टी बाई ट्वेल्व लगता है। तो हम लोगों से क्या पूछा है कि time taken by particle to cover displacement equal to half of its amplitude from the mean position. Mean से ए बाई टू तक जाना है, तो मीन से ए बाई टू तक जाना है तो इसका टाइम जो लगेगा वो टी बाई ट्वेल्व। ये वैल्यू याद रख सकते हैं हम लोग, बाकी उसी तरीके से इक्वेशन से सॉल्व कर सकते हैं। तो ये आंसर आ जाएगा भाई हमारे पास में वन बाई सिक्स सेकेंड। तो ए की जो वैल्यू आ जाएगी वो सिक्स आ जाएगी, तो सिक्स आंसर इसका करेक्ट होगा। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर हम लोगों से बोला गया हुआ है कि एक सर्किट दिया हुआ है, उसके अंदर कैपेसिटर लगा हुआ है और एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है। कैपेसिटर अपनी चार्ज कंडीशन में है, इसका जो चार्ज हम लोगों को दिया हुआ है थर्टी माइक्रोक्लोम दिया हुआ है, थर्टी माइक्रोक्लोम दिया हुआ है और बोला है कि जैसे हम लोग इस स्विच को क्लोज करते हैं वैसे इस सर्किट में करंट कितना होगा। देखो जैसे इस स्विच को क्लोज करेंगे तो इसके पास में पोटेंशियल डिफरेंस होगा, मान लेते हैं इसका प्लस और ये माइनस हो गया, तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, Q बाई सी, इतना पोटेंशियल डिफरेंस होगा, है ना, इतना पोटेंशियल डिफरेंस इसके पास में होगा। तो Q कितना है भाई हमारे पास में थर्टी डिवाइडेड बाई सी थ्री है, इसका पोटेंशियल डिफरेंस टेन वोल्ट आ गया। अब देखो जैसे हम स्विच को क्लोज करेंगे तो सेम पोटेंशियल डिफरेंस रेजिस्टेंस के अक्रॉस आ जाएगा और इस सर्किट के अंदर करंट फ्लो करने लगा। सडनली जैसे क्लोज किया तो एकदम से चार्ज चेंज नहीं होगा, तो करंट इस इंस्टेंट पर मैक्सिमम होगा और ये जो मैक्सिमम करंट होगा वो हो जाएगा भाई हमारे पास में V by are. तो V दिया हुआ है टेन और R दिया हुआ है भाई हम लोगों को five into ten to the power six. ठीक है, तो हमारे पास में जो करंट पूछा है माइक्रो एम्पियर्स में आ जाएगा और कितना आएगा भाई हमारे पास में current two into ten to the power minus six ampere, मतलब टू माइक्रो एम्पियर आ गया। तो x की वैल्यू जो हो जाएगी वो हमारे पास में टू हो जाएगी, तो इसका आंसर हो जाएगा टू। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री रेजिस्टेंस दिए हुए हैं और एक बैटरी दी हुई है 170 वोल्ट की, क्लियर है। और हम लोगों से पूछा है द वैल्यू ऑफ एक्स, ठीक है, बोला गया है the voltage across the 10 volt in the given circuit. तो ये जो हमारे पास में सॉरी 10 ओम रजिस्टर, तो 10 ओम रजिस्टर का पोटेंशियल डिफरेंस हम लोगों को पता करना है। अब इसका पोटेंशियल डिफरेंस पता करना है तो ऐसा करते हैं इस सर्किट के अंदर करंट पता कर लेते हैं, करंट पता कर लेते हैं और अब हम लोग लगा देते हैं V is equal to I into R, R किसका टेन ओम, तो हमारे पास में इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आ जाएगा, सिंपल। अब हम लोगों को क्या पता करना है, करंट पता करना है सर्किट के अंदर करंट कितना होगा। तो देखो ये दोनों पैरेलल कॉम्बिनेशन है, इसका पैरेलल इसके साथ सीरीज में है, ठीक है। तो इस सर्किट का आर इक्विवेलेंट जो होगा हमारे पास में वो आ जाएगा, कितना आएगा आर वन आर टू, इन दोनों का तो कॉम्बिनेशन आ जाएगा R one R two upon R one plus R two और प्लस ये आर थ्री आ गया हमारे पास में। तो आर वन आर टू कितना है fifty into twenty divided by seventy plus ten, तो ये भाई हमारे पास में आ गया कितना hundred by seven plus ten, hundred by seven plus ten मतलब one seventy by seven ओम। ये आर इक्विवेलेंट आ गया। तो करंट कितना आएगा भाई हमारे पास में, करंट आ जाएगा I is equal to V by R। तो I आ गया भाई हमारे पास में सेवन एम्पियर, देख सकते हैं हम लोग यहाँ से। तो जब हम लोग I की वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे तो ये आ जाएगा भाई हमारे पास में पोटेंशियल डिफरेंस 70 वोल्ट। तो बच्चों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर में हम लोगों से बोला हुआ है कि दो वायर है, उनका एलोंगेशन हम लोगों को दिया हुआ है, दोनों को सेम फोर्स लगाकर खींचा जा रहा है और दोनों सेम मटेरियल से बने, तो दोनों का वाई भी सेम होगा। और पूछा है कि दोनों की लेंथ का रेशियो क्या होगा। तो ये देखो हमारे पास में इलास्टिसिटी विस्कोसिटी से है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास में स्ट्रेस इज इक्वल टू क्या होता है, वाई इंटू स्ट्रेन। तो स्ट्रेस क्या हो जाएगा भाई, force upon area is equal to Y into strain, delta L upon L हो गया, ठीक। अब देखो अगर हम लोग ए और बी की बात करें तो दोनों का फोर्स तो सेम है, लेकिन एरिया अलग अलग है, है ना। दोनों का रेडियस का रेशियो भी दिया गया है, तो हम लोग कोई बात नहीं, तो फोर्स F लिख लेते हैं। तो एक के लिए cross sectional area pi A square हो जाएगा is equal to Y delta L A divided by length of A. अच्छा, लेंथ ऑफ ए, इसको ए बोला गया है, इसको जो रेडियस है हम लोग यहाँ पर आर ए ही यूज कर लेते हैं, ठीक है। इसकी जो रेडियस है हम लोग यहाँ पर आर ए स्क्वायर यूज कर लेते हैं, ठीक है। लेंथ के लिए यहाँ पर ए इसके लिए बोला गया है। अच्छा, बी के लिए अगर हम लोग बात करें तो F upon pi R B square is equal to Y into delta L B upon L, L इसकी लेंथ है बी। दोनों को डिवाइड कर देते हैं, दोनों को डिवाइड कर दिया तो एफ से एफ कैंसिल हो जाएगा, पाई से पाई कैंसिल हो गया हमारे पास में, वाई से वाई कैंसिल हो गया। तो ये जो रिलेशन निकल के आता है हमारे पास में, ये आ जाता है R B upon R A whole square is equal to B by A into delta L A upon delta L B. ये रिलेशन हमारे पास में निकल के आ गया है, ठीक। अब हमसे ए बाई बी का रेशियो पूछा है और आर बी और आर ए का रेशियो हम लोगों को यहाँ पर दिया हुआ है। जब हम लोग ये वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास में करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई हमारे पास में क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास में रिलेटिव मोशन से दिया गया है, रिवर प्रॉब्लम से बोला गया है। यहाँ पर रिवर की वेलोसिटी पता करनी है, तो रिवर की वेलोसिटी x मान लेते हैं और एक लड़का जो है इस रिवर को इस तरीके से क्रॉस करता है 120 डिग्री पे फ्लो की डायरेक्शन से क्रॉस करता है कि ये अपोजिट कॉर्नर पे पहुंचे। तो ये शॉर्टेस्ट पाथ वाला केस हो गया। तो ये जो स्विमर है, जो लड़का है, ये इधर टेन मीटर पर सेकंड से चलना स्टार्ट करता है, तैरना स्टार्ट करता है और कितने एंगल पर 120, इधर से 120 हो गया तो इस वर्टिकल लाइन से कितना हुआ 30 हो गया ना, ठीक है। अब हमसे बोला हुआ है तो इसकी वेलोसिटी के दो कंपोनेंट कर लेते हैं, एक टेन कॉस थर्टी हो जाएगा और एक कंपोनेंट जो होगा वो इधर आ जाएगा टेन साइन 30 डिग्री और ये रिवर इसको x velocity से आगे भी लेके जा रही है, तो अगर इसको इस लाइन के अलोंग जाना है तो x is equal to ten sine thirty हो जाएगा। तो ये आ गया भाई हमारे पास में x is equal to ten sine thirty, मतलब जो रिवर की वेलोसिटी है वो आ जाएगी भाई हमारे पास में 5 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो देखते हैं अब हम लोग, तो इसका करेक्ट आंसर हो गया 5। ठीक है, तो देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6। अब ये जो क्वेश्चन नंबर 6 है ये कैपेसिटर से दिया हुआ है, एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर हम लोगों को दिया हुआ है। इस तरीके से एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, ठीक, उसका सेपरेशन हम लोगों को दिया हुआ है 10 मीटर, तो सेपरेशन हम लोग यहाँ पर बोल देते हैं d है, और इसका जो एरिया है वो एरिया दे रखा है हम लोगों को 100 मीटर स्क्वायर, एरिया A हो गया। अब बोला गया है कि एक डाइलेक्ट्रिक मटेरियल जो है इसकी थिकनेस 5 मीटर है, मतलब d बाई टू डिस्टेंस तक एक डाइलेक्ट्रिक मटेरियल फिल कर दिया K, ठीक, तो इसका C इक्विवेलेंट बताना है। तो देखो डाइलेक्ट्रिक फिल किया तो यहाँ पर दो कैपेसिटर बन गए, किस तरीके से, दो कैपेसिटर सीरीज में आ गए, एक कैपेसिटर जिसमें डाइलेक्ट्रिक फिल कर रखा है और दूसरा कैपेसिटर जिसमें वैक्यूम है। तो इसका कैपेसिटेंस C हो गया, इसका कैपेसिटेंस C2 हो गया, ठीक है, दोनों का एरिया सेम है, देखिए, और डिस्टेंस भी सेम है। तो C1 अगर हम लोग देखें तो C1 हो जाएगा K into A epsilon naught divided by D by two, और जो C2 हो जाएगा वो हमारे पास में आ जाएगा A epsilon naught upon D by two. अगर इसका कैपेसिटेंस C बोला तो इसका जो कैपेसिटेंस हो जाएगा वो के सी हो जाएगा, K की वैल्यू 10 है तो 10 C हो गया, तो C इक्विवेलेंट कितना होगा भाई इन दोनों का, C इक्विवेलेंट हो जाएगा C1 into C two upon C one plus C two. ठीक है, तो यहाँ पर K की वैल्यू हम लोगों को दी हुई है 10, तो ये 10C हो गया, ये अगर C है तो ये 10C हो गया, तो लिख सकते हैं हम लोग 10C into C divided by eleven C। इस C से C कैंसिल हो गया तो ये आ जाएगा equivalent ten by eleven into C। C की वैल्यू है भाई हमारे पास में two A epsilon naught upon D। अब देखो सभी वैल्यूज हम लोगों को यहाँ पर दी हुई है, जब ये वैल्यूज पुट करेंगे तो हमारे पास में C इक्विवेलेंट आ जाएगा 161 पिकोफैराडे कैपेसिटेंस। ठीक है, देखते हैं भाई हम लोग next question, question number seven. Question number seven जो है आ, वो कॉलिजन वाला क्वेश्चन है, और कॉलिजन वाले क्वेश्चन के अंदर हम लोगों से बोला सेंटर ऑफ मास का क्वेश्चन है, और इसके अंदर हमसे बोला है a ball of mass 10 kg moving with 10 root two metre per second velocity along x axis. देख लेते हैं, एक बॉल है जिसका मास है 10 kg और ये जो है ये 10 root three metre per second velocity से मूव कर रही है एक्स एक्सिस के अलोंग। अब बोला है it hits another ball of same mass 20 kg at rest. एक दूसरी बॉल है 20 kg मास की, वो रेस्ट पर है, इसको हिट करती है, इसको हिट करती है और ये टू टकराने के बाद में ये वाली बॉल तो रेस्ट पे आ जाती है और ये वाली बॉल टू पीसेस में ब्रेक हो जाती है। एक पीस जो है वो वाई एक्सिस में मूव करता है और जो दूसरा पीस है वो 30 डिग्री डायरेक्शन पर वी वेक्टर वेलोसिटी से मूव करता है। ठीक है, तो हम लोगों को ने हम लोगों को पूछा है कि भाई piece start moving at an angle with respect to x axis, the velocity of ball with x, x metre per second. ठीक है, the velocity of the ball moving at 30 is x metre per second. ठीक है, तो हमें x की वैल्यू बतानी है। तो देखो इस क्वेश्चन को बहुत इजीली सॉल्व किया जा सकता है। इसके अंदर हम लोग लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन लगा देते हैं। जब हम लोग इसके अंदर लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन लगाएं तो लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन किस तरीके से लगा सकते हैं, M initial L P initial is equal to P final. तो इनिशियल मोमेंटम इसके पास में था अलोंग एक्स एक्सिस, तो कितना m इंटू we, तो ten root three I cap is equal to is equal to final momentum जो है वो इन दोनों के पास में है और कितना बोल सकते हैं भाई हम लोग, ten into ten j cap plus ये भी टेन है, टेन इंटू एक्स वेक्टर। तो एक्स बोला गया है तो एक्स वेक्टर जो आएगा हमारे पास में वो आ जाएगा भाई, टेन से टेन कैंसिल हो गया तो ten root three I cap minus ten j cap. अगर हम लोग इसका मैग्नीट्यूड निकालें तो ये आ जाएगा भाई हमारे पास में 20 मीटर पर सेकंड। इसका मैग्नीट्यूड आ जाएगा 20 मीटर पर सेकंड। तो मैग्नीट्यूड आ गया भाई हमारे पास में इसका 20 मीटर पर सेकंड। करेक्ट आंसर आ जाएगा 20। ठीक, देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो वर्क पावर एनर्जी से लिया गया है, एनर्जी कंजर्वेशन लगा के बहुत इजीली हो जाएगा। बोला हुआ है कि 10 केजी की बॉल है, ए पॉइंट से हम लोगों ने रिलीज किए। When the ball is slightly displaced and it right start moving reserve, ठीक है, स्पीड एट बी पूछा है, स्पीड एट बी पूछा है तो यहाँ पर इसकी वेलोसिटी कितनी है, जीरो है। यहाँ पर इसकी वेलोसिटी जीरो है, यहाँ पर इसकी वेलोसिटी हमसे पूछिए। तो ऐसा करते हैं इसके अंदर एनर्जी कंजर्वेशन लगा लेते हैं, एनर्जी कंजर्वेशन लगा लेते हैं और रेफरेंस पोजीशन इसको मान लेते हैं। ये हमारे पास में रेफरेंस पोजीशन हो गई। तो एनर्जी कंजर्वेशन लगा रहे हैं तो K initial plus U initial is equal to K final plus U final हो गया। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी इसकी जीरो थी इस पोजीशन पे, पोटेंशियल एनर्जी mgh होता है। तो यहां से इसकी हाइट कितनी है, तो m g into height है इसकी 10 metre is equal to final kinetic energy half m v square. और फाइनली इसकी हाइट कितनी हो जाती है, 5 मीटर हो जाती है, तो m g into five, m से m G into five, M से एम कैंसिल हो जाएगा, जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारे पास में फाइनल वेलोसिटी इसकी आ जाएगी। तो देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9। इस ये एनपीएन ट्रांजिस्टर का है। तो यहाँ पर हम लोगों को पावर गेन दिया हुआ है और बीटा पूछा है। तो देखो पावर गेन और बीटा में क्या रिलेशन होता है। पावर गेन का जो फॉर्मूला है वो हो जाएगा भाई हमारे पास में beta square into R by R, ठीक है। और पावर गेन हम लोगों को यहाँ पर दिया गया है, पावर गेन है ten to the power six is equal to beta square और आर की वैल्यू है टेन किलो ओम, तो ten into ten to the power three divided by small R जो है हमारे पास में वो दिया गया है हंड्रेड ओम, ठीक है। तो जब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करने पर हमारे पास में बीटा की वैल्यू आ जाएगी हंड्रेड, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग next question, question number ten. Question number ten के अंदर बोला गया है कि भाई एक बुलेट है और ये वुडन ब्लॉक के अंदर एंटर करती है, वुडन ब्लॉक से टकराती है। जब ये वुडन ब्लॉक से टकराती है, अच्छा इसका मास है पॉइंट वन के जी और ये वुडन ब्लॉक से टकराती है तो इसकी वेलोसिटी दे रखी है टेन मीटर पर सेकेंड और ये इसको आ, ये स्लो डाउन होती है, यूनिफॉर्म रिटार्डेशन यहाँ पर हम लोगों को दिया हुआ है, यहाँ पर जाकर ये रुक जाती है। कितना पेनिट्रेट करती है इसको, ये जो है फिफ्टी सेंटीमीटर मतलब पॉइंट फाइव मीटर तक इसको पेनिट्रेट करेगी, यहाँ पर रुक जाएगी। तो इसका रिटार्डेशन यूनिफॉर्म है, तो ए मान लेते हैं हम लोग इसका रिटार्डेशन। तो हमसे पूछा है कि इफेक्टिव रिटार्डिंग फोर्स कितना होगा। तो रिटार्डिंग फोर्स की अगर हम लोग बात करें तो ये आ जाएगा भाई हमारे पास में m इंटू ए। तो मास तो हम लोगों को दिया हुआ है, अगर एक्सेलरेशन पता करें, रिटार्डेशन पता करें तो हमारे पास में फोर्स आ जाएगा। तो हम लोग बोल सकते हैं यूनिफॉर्म अगर एक्सेलरेशन है तो इक्वेशन ऑफ मोशन लग सकती है v square is equal to u square plus two A S, final velocity zero, initial ten square plus two, retardation है माइनस ए इंटू पॉइंट फाइव। तो हमारे पास में पॉइंट फाइव, तो रिटार्डेशन कितना आ गया भाई हमारे पास में, रिटार्डेशन आ जाता है हंड्रेड मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो अगर हम लोग फोर्स की बात करें तो मास है हमारे पास में पॉइंट वन इंटू ए की वैल्यू हो गई हंड्रेड, तो ये आ जाएगा टेन न्यूटन फोर्स हमारे पास में आ जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा टेन, ठीक है।